ओके, सो फॉर एग्जांपल हम लोग को इस फाइल का ड्राफ्टिंग करना है। तो कोई भी फाइल का ड्राफ्टिंग करने के लिए सबसे पहले उस पर्टिकुलर फाइल को ओपन करना होता है। ना वो फाइल एक पार्ट हो सकता है, single part. Okay, for example अगर मैंने इस पर्टिकुलर पार्ट को ओपन किया, ओके, तो ये सिंगल पार्ट को ओपन करके हम लोग ड्राफ्टिंग करके कंप्लीट कर सकते हैं, या फिर वो एक असेंबली हो सकता है। असेंबली का ड्राफ्टिंग करने में फ़ायदा ये होता है कि हम लोग सिंगल पार्ट का भी ड्राफ्टिंग कर पाएंगे, साथ में कंप्लीट असेंबली का भी। सो let's say मेरा पहला स्टेप है कि मुझे एक सिंगल पार्ट का ड्राफ्टिंग करना है जो कि है बेस और जो कि इस असेंबली का ही कंपोनेंट है, और उसके बाद में मुझे कुछ और भी पार्ट्स का ड्राफ्टिंग करके लेना है। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, सबसे पहले मैं फाइल में जाऊँगा और फाइल में जाके मैं इधर से सिलेक्ट करूँगा ऑप्शन कॉल्ड ड्राफ्टिंग। तो जैसे ही मैं ड्राफ्टिंग के ऑप्शन को सिलेक्ट करूँगा तो फिर मेरा ये ड्राफ्टिंग का एनवायरनमेंट आ जाएगा। अभी जनरली कैसा होता है ना कि जब भी ड्राफ्टिंग का एनवायरनमेंट आएगा आपको एक छोटा सा डायलॉग बॉक्स आएगा जिसके अंदर आपको सिलेक्ट करने को बोलेगा। अब ये मुझे क्यों नहीं आ रहा है, because मैंने ऑलरेडी इसके अंदर एक बार स्टार्ट करके देखा है। तो मुझे क्या करना पड़ेगा, इधर एक ऑप्शन है न्यू शीट करके, मुझे इस पर क्लिक करना पड़ेगा। तो ये सेम डायलॉग बॉक्स आप लोग को भी आ रहा होगा अगर आपने अभी अभी ड्राफ्टिंग स्टार्ट किया है। तो इसके अंदर हम लोग को चूज़ करना है कि हम लोग को कौन से शीट पे ड्राफ्टिंग बनाना है ना। अगर आपने मेरा पुराना एक कोई वीडियो देखा है जिसके अंदर मैंने खुद का एक शीट बनाया था, तो वो शीट भी मेरे पास ऑलरेडी रेडी है। ओके, तो ये मेरे पुराने वीडियो में है कि कैसे खुद का एक शीट बनाते हैं। सो अगर कोई टेम्पलेट यूज़ करना है तो आप वो टेम्पलेट को यूज़ कर सकते हो, और टेम्पलेट को बनाने का पूरा प्रोसेस मैंने ऑलरेडी वीडियो में डाल के रखा है। इसके अलावा सेकंड ऑप्शन है अपने पास कोई स्टैंडर्ड साइज़ को यूज़ करना बिना किसी टेम्पलेट के। टेम्पलेट के साथ में अगर हम लोग कोई शीट को यूज़ करते हैं तो उसके अंदर सारे इन्फॉर्मेशन प्री लोडेड आते हैं। स्टैंडर्ड शीट में हम लोग को खुद से सारे इन्फॉर्मेशन देने रहते हैं। कस्टम साइज में हम लोग खुद के साइज एंटर कर सकते हैं, जो भी करना है। तो मैं फिलहाल टेम्पलेट यूज़ करूँगा, वो भी अपना खुद का टेम्पलेट यूज़ करूँगा। अगर आप चाहो तो इसमें से भी कोई टेम्पलेट यूज़ कर सकते हो, अगर आपके पास कोई खुद का टेम्पलेट नहीं है तो। अब मैं यूज़ कर रहा हूँ A three CAD cube three sixty, तो अगर आप चाहो सिमिलर टेम्पलेट तो ए थ्री साइज़ वाला जो टेम्पलेट है वो भी यूज़ कर सकते हो, अगर आपका टेम्पलेट रेडी नहीं है तो। सो फिलहाल मैं A three CAD cube three sixty use कर रहा हूँ और उसको मैं ओके कर रहा हूँ। तो इधर मेरा एक ब्लैंक शीट आ गया है जिसके अंदर कुछ इन्फॉर्मेशन ऑलरेडी प्रीफिल्ड है, ओके, और वो सब इन्फॉर्मेशन मैं कभी भी चाहूँ तो भर सकता हूँ। उसके अलावा मेरा जो व्यू है, okay, of the entire assembly वो आ रहा है। तो अब ये एंटायर असेंबली का व्यू क्यों आ रहा है, क्योंकि हम लोग ने असेंबली के अंदर जाकर ड्राफ्टिंग को स्टार्ट किया है। तो उसके जगह पे मुझे क्या करना पड़ेगा, अगर सपोज मैं इधर से बेस को सिलेक्ट करूँ तो खाली बेस आएगा, ब्लॉक को सिलेक्ट करूँ तो खाली ब्लॉक आएगा, और जो भी कंपोनेंट को मैं सिलेक्ट कर रहा हूँ उसका रिस्पेक्टिव टॉप व्यू हम लोग को दिखाई दे रहा है। अब ये टॉप व्यू ही क्यों माउस के साथ में अटैच है, मैंने अभी तक प्लेस नहीं किया है व्यू को। अगर ये टॉप व्यू ही क्यों अटैच है, क्योंकि इधर टॉप लिखा हुआ है। अगर मैं फ्रंट सेलेक्ट करूँ तो मुझे फ्रंट व्यू दिखेगा, अगर मैं राइट सेलेक्ट करूँ तो मुझे राइट व्यू दिखेगा, बैक सेलेक्ट करूँ तो बैक व्यू दिखेगा। सिमिलरली अगर मैं आइसोमेट्रिक सेलेक्ट करूँ तो मुझे आइसोमेट्रिक व्यू दिखेगा, और अगर मैं ट्राइमेट्रिक व्यू सेलेक्ट करूँ तो मुझे ट्राइमेट्रिक व्यू दिखेगा। तो सबसे पहले मैं इधर से टॉप व्यू प्लेस करना चाहता हूँ, बट टॉप व्यू मुझे इतना बड़ा नहीं रखना है। ओके, टॉप व्यू काफ़ी बड़ा है, पेपर का पूरा स्पेस ले लेगा। ओके, तो मुझे टॉप व्यू को थोड़ा छोटा रखना है। ओके, तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, हम लोग इसके अंदर जाएंगे स्केल में, और स्केल के अंदर जाके इसको स्केल को हम लोग कम करेंगे। स्केल वन is to one का मतलब होता है कि जो साइज़ का एक्चुअली वो कंपोनेंट है उतने साइज़ का वो पेपर पे आएगा। अभी कोई कोई कंपोनेंट इतने बड़े होते हैं कि पेपर पे फिट नहीं हो सकते, तो वो टाइम पे ऑब्वियसली हम लोग को स्केल कम करना ही पड़ता है। बट उस केस में भी फॉर एग्जाम्पल इस केस में वन is to one paper पे फिट हो रहा है, बट because मुझे और भी इन्फॉर्मेशन पेपर पे देने हैं तो मैं इसके स्केल को छोटा करूंगा। फॉर अभी अगर मैं स्केल वन is to to लेता हूँ, सो ये एक्चुअल साइज का हाफ साइज हम लोग पेपर पे आएगा। ओके ओके, सो ये मेरा टॉप व्यू करंटली आ रहा है और हम लोग को इसको जिधर प्लेस करना चाहे हम लोग उधर प्लेस कर सकते हैं। अभी मेरा प्लानिंग ये है कि मुझे इधर टॉप व्यू रखना है, इसके ऊपर फ्रंट व्यू, साइड व्यू कुछ रखना है, सेक्शन व्यू रखना है। तो सबसे पहले मैं टॉप व्यू को इधर किधर प्लेस कर लेता हूँ। सो जैसे मैंने अपने टॉप व्यू को प्लेस किया, ओके फॉर एग्जाम्पल पेपर के सेंटर में, और मैं अगर माउस को मूव करूँ तो मेरे पास और भी व्यूज़ आ रहे हैं टॉप व्यू के रिस्पेक्ट में। ओके फॉर एग्जाम्पल अगर ये साइड का व्यू रखना है तो ये साइड का व्यू रख सकते हो, ये साइड का व्यू रखना है ये साइड का, ऐसा व्यू एक रखना है तो ऐसा व्यू, ऐसा व्यू एक रखना है तो ऐसा व्यू। फॉर एग्जाम्पल मुझे एक ऐसा व्यू भी रखना है तो मैं ये व्यू को भी इधर प्लेस करके ले लेता हूँ। अभी रखना है अभी रख सकते हो, बाद में रखना रहेगा तो मैं इसको क्लोज कर देता हूँ। मैंने वो व्यू को नहीं रखा है और मैंने इस पर्टिकुलर व्यू को देख रहे हैं हम लोग। अभी ये जो पर्टिकुलर व्यू है इसके अंदर हम लोग को कुछ इन्फॉर्मेशन आ रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल इधर हम लोग का सारे के सारे मार्किंग्स दिख रहे हैं। ओके, ये हम लोग का ये हम लोग का व्यू का बाउंड्री हम लोग को दिखाई दे रहा है। ओके, और ये सारा इन्फॉर्मेशन हम लोग को इसके अंदर नजर आ रहा है। सो बेसिकली ये क्या करता है कि ये पर्टिकुलर जो व्यू है, ओके, ये पर्टिकुलर जो व्यू है हम लोग को इसके अंदर के सारे इन्फॉर्मेशन दिखाई देते हैं। अभी हम लोग को इसके अंदर हिडन लाइंस भी होते हैं व्यू के अंदर। ओके, हिडन लाइंस मतलब वो चीज़ें होती है जो हम लोग को नॉर्मली नहीं दिखाई देती। तो हिडन लाइंस हम लोग को देखनी है, या फिर ये लाइन का थिकनेस जो है हम लोग को कंट्रोल करना है, या ये व्यू को थोड़ा मॉडिफाई करना है या ऑल्टर करना है। तो ये सब चीज़ें करने के लिए हम लोग को व्यू पे डबल क्लिक करना पड़ेगा। ओके, जैसे हम लोग व्यू पे डबल क्लिक करेंगे हम लोग को कुछ व्यू के इन्फॉर्मेशन आएंगे। ये काम इधर से भी किया जा सकता है। अगर हम लोग लेफ्ट में पार्ट नेविगेटर में जाएंगे तो इसके अंदर हम लोग को शीट वन दिखेगा जो कि हम लोग का करंट शीट है, और एक टॉप व्यू दिखेगा जो कि हम लोग का करंट व्यू है। इधर से भी आप डबल क्लिक करोगे तो भी सेम चीज़ पे पहुंच जाएंगे। जैसे मैं इस पर्टिकुलर चीज़ पे डबल क्लिक करता हूँ तो इधर हम लोग ये पर्टिकुलर इन्फॉर्मेशन में है। इसके अंदर सबसे पहले विजिबल लाइन, इसका कलर क्या होना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल इसका जो कलर करंटली हम लोग को दिखाई दे रहा है वो ब्लूइश कलर के शेड में आ रहा है। मुझे इसका कलर चेंज करना है ब्लैक में, तो इसका कलर मैं ब्लैक में चेंज कर देता हूँ। अभी आप बोलोगे कि तो ऑलरेडी मुझे ब्लैक दिख रहा था, ओके, तो ये ऐसा नहीं होता है। अभी अगर मैं इसको डबल क्लिक करूँ और चेक करूँ इसका कलर सपोज येलो करके, तो इसमें हम लोग को येलो नहीं दिखेगा। ओके, इसमें हम लोग को येलो नहीं दिखाई देगा। तो हम लोग क्या करेंगे, अभी हम लोग को पता तो नहीं चल रहा ना कि येलो है नहीं है। ये ड्राइंग पर राइट क्लिक करके अगर मैं मोनोक्रोम को बंद कर दूं, क्योंकि मोनोक्रोम मोड चालू है, इसका मतलब ये है कि हम लोग को कोई भी कलर नहीं दिखाई देगा, वो ब्लैक और वाइट ही दिखाएगा। अगर मैं मोनोक्रोम को बंद कर दूं तो हम लोग को एक्चुअल कलर दिखाई देगा। फॉर एग्जाम्पल आप देख सकते हो कि ये टाइटल ब्लॉक का कलर हम लोग का ब्लू शेड में है, जो टेक्स्ट है वो ब्लैक में है, और ये पर्टिकुलर व्यू हम लोग का येलो में हो गया है। ओके, सो मोनोक्रोम चालू रखोगे तो सब कुछ ब्लैक एंड वाइट ही दिखेगा, बट प्रिंट में वो येलो आ सकता है अगर मोनोक्रोम मोड चालू नहीं रहेगा तो। ओके, सो मैं इसको डबल क्लिक करता हूँ, इसको येलो के जगह पे ब्लैक कर लेता हूँ because ये मुझे इस पर्टिकुलर व्यू का इन्फॉर्मेशन चाहिए। दूसरा, इसका जो लाइन थिकनेस है पॉइंट सेवन का है, जो कि काफ़ी ज़्यादा है। ओके, फॉर रिस्पेक्ट AutoCAD के उसमें पॉइंट टू फाइव का आता है बाय डिफॉल्ट। ओके, सो इसको थोड़ा छोटा कर लेते हैं, point three five would be good enough. Okay, तो इसका लाइन वेट इतना बराबर रहेगा मेरे व्यू के हिसाब से। इसका थिकनेस और बढ़ाना है बढ़ा सकते हो, कम करना है और कम कर सकते हो, that is totally your wish. Okay, but ये इधर से कंट्रोल किया जाता है। ओके, इसके अलावा हम लोग और क्या कंट्रोल कर सकते हैं, हिडन लाइन्स को। हिडन लाइन्स भी मुझे वही कलर में चाहिए। ओके, इसको मैंने अप्लाई कर दिया। इसके अलावा मुझे हिडन लाइन इनविजिबल नहीं चाहिए, मुझे सपोज हिडन लाइन ऐसा दिखना चाहिए, तो अभी हिडन लाइन्स भी दिख रहा है बट इसका थिकनेस कम है उससे, नॉर्मल लाइन से, तो जिसकी वजह से थोड़ा थिन दिख रहा है। अगर आपको हिडन लाइन ऐसे मोड में देखना है जो कि नॉर्मली आइडियल होता है तो आप ऐसे भी देख सकते हो। और मुझे हिडन लाइन का थिकनेस मैच करना है अपने ओरिजिनल लाइन के साथ, तो वो भी हम लोग कर सकते हैं। तो इससे क्या होगा, जितने भी हिडन लाइन्स थे जो कि हम लोग को पर्टिकुलरली उस व्यू में नहीं दिख रहे थे, वो सब हम लोग को इधर तक दिखाई दे रहा है। ओके, और ये सारा इन्फॉर्मेशन हम लोग इधर से कंट्रोल कर सकते हैं व्यू के बारे में पर्टिकुलरली। जो बेसिक इन्फॉर्मेशन होता है ये सारे इन्फॉर्मेशन होता है। ओके, एक बार एक हम लोग का व्यू प्रॉपरली लग गया और उसका प्रॉपर इन्फॉर्मेशन हम लोग ने दे दिया, इसके बाद हम लोग को और भी व्यूज़ बनाने हैं। ड्राइंग बनाने के कुछ स्टेप्स होते हैं। सबसे पहले हम लोग को व्यूज़ बनाना पड़ता है, उसके बाद हम लोग को डायमेंशंस या अनोटेशंस देना रहता है। ओके, एक बार ये सारा इन्फॉर्मेशन हम लोग का प्रॉपरली प्लेस्ड हो जाता है, उसके बाद में हम लोग का ड्राइंग व्यू रेडी हो जाता है। सो फॉर एग्जाम्पल अभी हम लोग का एक व्यू रेडी है। अब हम लोग इधर से जाते हैं प्रोजेक्शन व्यू कमांड में। बेस व्यू कमांड से क्या होगा, हम लोग कोई और व्यू को लेके आ सकते हैं अगर लेके आना चाहे तो, जैसे हम लोग ने थोड़ी देर पहले देखा। तो जो कमांड पहले से एक्टिव था टेक्निकली वो बेस व्यू कमांड था। ओके, सो प्रोजेक्शन व्यू करके कमांड उसको मैंने चालू किया और उसके मदद से मैंने एक व्यू को इधर नीचे प्लेस किया। तो ये व्यू को जैसे ही मैं प्लेस कर रहा हूँ तो ये कुछ इस तरीके का हम लोग को दिखाई दे रहा है। अभी मेरे को थोड़ा स्पेस आउट करना है तो इसको थोड़ा ऊपर मूव कर लेते हैं और इसको भी थोड़ा ऊपर मूव कर लेते हैं, उसको थोड़ा राइट में रखते हैं। ओके, तो ये स्पेसिंग मेरे लिए बराबर रहेगा ताकि मैं नीचे कुछ इन्फॉर्मेशन भी दे पाऊँ और थोड़ा इसके ऊपर भी कुछ इन्फॉर्मेशन अगर देना रहे तो दे पाऊँ, और साथ में मेरे पास इनफ स्पेस भी है हर साइड में इन्फॉर्मेशन देने के लिए। तो अभी इसमें जो भी हम लोगों ने सेटिंग किया था, because ये उसका प्रोजेक्शन है, तो इसके अंदर भी वो सारे के सारे सेटिंग्स एज it is आएंगे। ओके, तो ये बेनिफिट होता है एक प्रोजेक्टेड व्यू का। अब मुझे इसके अलावा क्या चाहिए कि मुझे इधर से इसका एक कट सेक्शन व्यू चाहिए कि अगर इसका सेक्शन व्यू होगा तो वो कैसा दिखेगा। तो उसके लिए इधर से एक ऑप्शन है सेक्शन व्यू करके, इस पे जाते हैं। इसमें डायनेमिक ऑप्शन को हम लोग सिलेक्टेड रखेंगे और इसके ऑलमोस्ट इन द सेंटर इधर किधर हम लोग इसका सेक्शन व्यू लेना चाहते हैं। तो इसको मैं ये साइड में लेना चाहता हूँ। ओके, तो मैं ये साइड में क्लिक करता हूँ तो ये साइड में इसका सेक्शन व्यू आ जाएगा। ओके, तो ये कट सेक्शन व्यू ऑटोमेटिकली आ जाता है। अब कट सेक्शन व्यू में मुझे हिडन लाइन नहीं दिखना है तो मैं इसको डबल क्लिक करता हूँ, हिडन लाइन में जाता हूँ और इधर से मैं इनविजिबल कर देता हूँ ताकि मुझे हिडन लाइन ना दिखे। दूसरा चीज़ है स्पेसिंग जो हैच का है मुझे थोड़ा कम चाहिए, तो हैच के स्पेसिंग पे डबल क्लिक करता हूँ या हैच पे डिस्टेंस जो फाइव का है उसको मैं थ्री का कर देता हूँ, अप्लाई दबा के देखता हूँ। और थोड़ा कम रखना है तो इसको वन पॉइंट फाइव कर देते हैं, फिर से अप्लाई दबा के देखता हूँ और ये मुझे ठीक लग रहा है।
अब ये जो सेक्शन का नाम है, ये जो नाम है, ये जो एरो का साइज़ है, ये सब मुझे चेंज करना है। तो ये सबको चेंज करने के लिए सेक्शन के नाम पे मैंने डबल क्लिक किया और सब सेक्शन के सेटिंग्स आ गए। ओके, इसका हाइट है, ओके फॉर एग्जांपल 3.5, तो मैं इसको 3 करना चाहता हूँ तो 3 करके मैं अगर अप्लाई करता हूँ तो पूरा एक साथ छोटा हो रहा है। ओके, और इसके अंदर ये पूरे का हाइट फैक्टर है, मतलब पर्टिकुलरली ये ओवरऑल हाइट है। इसमें इसका हाइट ऑलरेडी थोड़ा बड़ा है, इसका हाइट नॉर्मल कैसे होगा वो भी मैं दिखाता हूँ। फॉर एग्जाम्पल इसका हाइट मेरे को 2.5 रखना है तो मैंने इसका 2.5 हाइट रखा, अप्लाई दबाया। इसके अलावा मैं इधर सेक्शन में जाके सेक्शन का लेबल क्या आएगा, ए ए आएगा या कुछ और आएगा वो भी ले सकते हैं। और उसके अलावा हम लोग ये भी डिफाइन कर सकते हैं इसका हाइट कितना एक्स्ट्रा बड़ा होगा, तो मेरे को एक्स्ट्रा बड़ा नहीं चाहिए, मुझे उसको सेम हाइट का रखना है। तो सेक्शन ए ए ये हम लोग का सेम हाइट का आ गया। एरोस को चेंज करना है, जिस पे भी चेंज करना रहेगा, जो भी चेंज करना रहेगा उस पर आपको डबल क्लिक करना पड़ेगा और उसके अंदर जाके वो चीज़ें चेंज होंगी। ओके, फॉर एग्जाम्पल इधर सेटिंग्स में जाके अभी मैंने क्या किया, सबसे पहले एरो पे डबल क्लिक किया, इधर से सेटिंग्स में गया। अब इधर मेरे पास सबसे पहले सेक्शन के अंदर, इसके अंदर कोई और ऑप्शन नहीं है, सेक्शन लाइन के अंदर ये उसका टाइप है, अलग अलग टाइप है, हम लोग को कैसा दिखाना चाहते हैं हम लोग दिखा सकते हैं। इसका थिकनेस है, इसका थिकनेस सेम रखना है कि नहीं रखना है। ओके, और इसका जो एडिशनल विद इधर आ रहा है वो डबल हो रहा है टेक्निकली, वो हम लोग देख सकते हैं। एरो का जो साइज़ है, ओके, वो सेवन का है, इसको मुझे थ्री का रखना है तो मैं इसको थ्री का रख सकता हूँ। ओके करते ही ये थ्री का एरो हो जाएगा। ओके, वापस सेटिंग्स में जाते हैं। एरो का जो एंगल है वो थर्टी डिग्री का है जो कि फाइन है। ओके, उसके मुझे कोई दिक्कत नहीं है। एरो का जो लाइन का लेंथ है वो बहुत ज़्यादा है ट्वेंटी फाइव, सो मुझे इसको खाली टेन का रखना है, ओके, या एट का। एरो का जो बॉर्डर डिस्टेंस है, अभी अगर कुछ चीज़ें ना समझ में आए तो इसको हाईलाइट करो और इसके अंदर एक इमेज आता है, उससे हम लोग को समझ में आ जाएगा कि वो क्या चीज़ है। बॉर्डर डिस्टेंस एक्चुअली ये है, तो इसको मैं उतना ही रखूंगा जितना मेरा एरो का लेंथ है। ओके, ओवर हैंग जो है वो हम लोग देखते हैं, ओवर हैंग मतलब उसके ऊपर कितना जा रहा है। ओके, एरो के ऊपर कितना जा रहा है तो वो ओवर हैंग है। तो मैं बॉर्डर को अगर एट रख रहा हूँ तो ओवर हैंग को उसका हाफ रखूंगा फोर। जैसे ही मैं इसको ओके करूंगा तो ये सब चीज़ें ऑटोमेटिकली चेंज हो जाएगी। अब साथ में मुझे इसका लेटरिंग भी चेंज करना है, तो इसके लेटरिंग पे डबल क्लिक करते हैं। ओके, अब सेक्शन व्यू थोड़ा पास आ गया, सेक्शन व्यू को थोड़ा दूर करते हैं इधर से। ओके, लेटरिंग पे डबल क्लिक करते हैं और इसके अंदर जाके हाइट को मैं कर देता हूँ टू पॉइंट फाइव और इसके लेटर को थोड़ा इसके पास में लेके आके रख देता हूँ। सेम हम लोग इधर भी कर सकते हैं, लेटरिंग को डबल क्लिक करके। ये उधर भी हम लोग चेंज कर सकते थे सेटिंग्स में जाके, ओके, वो भी चलता, बट हम लोग इंडिविजुअल लेटर्स को भी चेंज कर सकते हैं। ओके, तो इस तरीके से हम लोग के व्यूज़ हम लोग ने प्लेस किए सारे के सारे, जो भी व्यूज़ हम लोग को नेसेसिटी थे ये पर्टिकुलर बेस को drafting करने के लिए, हम लोग ने वो सारे व्यूज़ प्लेस कर लिए। अब नेक्स्ट चीज़ हम लोग को क्या करना है, हम लोग को बनाना है डायमेंशंस। अब मैं कोई भी एक डायमेंशन बनाता हूँ और उसके सारे सेटिंग्स को मैं सेव करूँगा ताकि मैं मल्टीपल अलग डायमेंशन बना पाऊँ। सो डायमेंशन बनाने के लिए मैंने ये लाइन को सिलेक्ट किया, फिर मैंने ये लाइन को सिलेक्ट किया, मुझे इसका ओवरऑल विद आ रहा है। अब मैं इसके सेटिंग्स में जाना चाहता हूँ तो इधर टेक्स्ट सेटिंग में जा सकते हैं या फिर इसको रख देते हैं, इसको क्लोज करते हैं और ये हम लोग का डायमेंशन रेडी है। अब मुझे कुछ सेटिंग्स करना है कि इसका एरो का साइज चेंज करना है, मुझे इसके के पॉइंट जीरो जीरो लिख के चाहिए या एम एम बी लिख के चाहिए, कुछ और इन्फॉर्मेशन चाहिए, इसको सेंटर में रखना है, ऐसा कुछ करना है, तो इसको डबल क्लिक करते हैं, ठीक है, और इधर से जाते हैं सेटिंग्स में।
सेटिंग्स में जाने के बाद में हम लोग को सबसे पहले क्या करना है कि ये पर्टिकुलर इन्फॉर्मेशन को हम लोग को चेंज करना है। तो सबसे पहले मैं टेक्स्ट में जाता हूँ। टेक्स्ट के अंदर जो इसका फॉर्मेट है वो कॉमा नहीं आना चाहिए, पॉइंट आना चाहिए, मतलब 190 पॉइंट समथिंग, ओके, कॉमा नहीं आना चाहिए और दो डेसिमल प्लेसेस तक आना चाहिए, ट्रेलिंग जीरो दिखना चाहिए। ओके, देखो कॉमा रहेगा तो ऐसा आएगा, पॉइंट रहेगा तो ऐसा आएगा, ये नंबर ऑफ जीरोज है, ठीक है, हम लोग उसको कम या ज़्यादा कर सकते हैं। यूनिट से हम लोग का मिलीमीटर्स है, तो ये सब चीज़ें हम लोग इधर से चेंज कर सकते हैं। टेक्स्ट हम लोग को ओवर द डायमेंशन नहीं चाहिए, horizontal text in the middle of the dimension चाहिए, तो ये मैंने इधर से चेंज कर लिया। तो ये सारे टेक्स्ट के इन्फॉर्मेशन है, okay, even including the height. तो हाइट को मेरे को सपोज 2.5 रखना है तो उसको 2.5 रख सकते हैं। एरो के सारे इन्फॉर्मेशन लाइन्स एंड एरोज में आ जाएंगे, ओके, और सारे के सारे एरो के इन्फॉर्मेशन, फॉर एग्जाम्पल ये एरो कौन से टाइप का होना चाहिए, उसका साइज़ कितना होना चाहिए। जनरली जो साइज़ का मैं टेक्स्ट बनाता हूँ वही साइज़ का मैं एरो प्रीफर करता हूँ, ओके। और अगेन जैसे मैंने बताया था कि जो भी चीज़ नहीं समझ रही है उसको हाईलाइट करो, उसका सारा इन्फॉर्मेशन मिल जाएगा। यही एक्सटेंशन लाइन इसको कहते हैं, ओके। सो एक्सटेंशन लाइन जो है वो कितना एक्स्ट्रा एक्सटेंड हो रही है, ओवरहैंग, ये हम लोग को इधर से दिख जाएगा। सो 2 नहीं होना चाहिए, ये जनरली 1.5 के आसपास होगा तो भी चलेगा, okay, in both the cases. तो ये सारा इन्फॉर्मेशन हम लोग इधर दे सकते हैं। एक बार हम लोग का इन्फॉर्मेशन डिफाइन हो गया and if we feel the information is correct, तो मुझे क्या करना है कि नेक्स्ट टाइम जब मैं डायमेंशन बनाऊँ तो ये सारे इन्फॉर्मेशन एज इट इज आए for all the different types of dimension. तो उसके लिए मैं क्या कर सकता हूँ कि सबसे पहले मैं जाऊँगा फाइल में, प्रेफरेंस में और drafting में। फाइल में, प्रेफरेंस में और drafting में, और इसके अंदर मैं वो सेटिंग कर सकता हूँ। अब इसके अंदर वो सेटिंग ढूंढना थोड़ा डिफिकल्ट होगा बिकॉज बहुत सारे सेटिंग्स है इसके अंदर। तो बेटर क्या कर सकते हो, इनहेरिट में जाके सिलेक्ट सेटिंग सोर्स में हम लोग इधर सिलेक्ट करेंगे सिलेक्टेड ऑब्जेक्ट, ओके, ये ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करेंगे और इधर से सारा सेटिंग इसके अंदर लोड करके लेंगे। तो इससे क्या होगा कि जो भी सेटिंग इस पर्टिकुलर डायमेंशन के लिए की वो इसमें लोड हो जाती है। तो इससे होता क्या है कि नेक्स्ट टाइम जब भी मैं कोई डायमेंशन क्रिएट करता हूँ, फॉर एग्जाम्पल इधर से लेके इधर तक का मैंने डायमेंशन दिया, तो वो सारे सेटिंग्स जो भी मैंने बनाई थी वो ऑलरेडी इसके अंदर लोड हो चुकी है, ओके। मुझे हॉरिजॉन्टल डायमेंशन चाहिए तो मैं हॉरिजॉन्टल में रहता हूँ, इसके साथ में अलाइन करके मैं इसको इधर प्लेस कर देता हूँ। तो सारे सेटिंग्स इसके अंदर ऑलरेडी लोडेड है, ओके। सेम मुझे इधर से एक और डायमेंशन चाहिए, ये अगेन हॉरिजॉन्टल डायमेंशन इसके साथ में लाइन अप होना चाहिए, तो मैं इधर भी ऐसा डायमेंशन एक प्लेस कर लेता हूँ, ओके। मुझे ओवरऑल डायमेंशन सपोज इधर दिखाना है, ये लाइन से लेके ये लाइन तक का, तो मैं एक ओवरऑल डायमेंशन इधर दिखा सकता हूँ। सो डायमेंशनिंग हम लोग के ऊपर है, जितना ज़्यादा डायमेंशन दे सकते हैं उतना ज़्यादा बेटर होता है कभी भी ऑब्जेक्ट का इन्फॉर्मेशन डिस्प्ले करना, ओके। सो अभी हम लोग के हाथ में कि हम लोग को कितने इन्फॉर्मेशन डिस्प्ले करना है। सो फॉर एग्जाम्पल इसको वापस से मैं इन्फर्ट पे रख देता हूँ और इधर से इधर तक का ये डायमेंशन में क्रिएट कर देता हूँ, इधर से इधर तक का ये डायमेंशन में सपोज क्रिएट कर देता हूँ। इसके अलावा मुझे होल का डायमीटर भी देना है, तो इधर डायमीटर का डायमेंशन आ रहा है, ओके, और डायमीटर के डायमेंशन में भी वो सारे प्रेफरेंसेस ऑलरेडी लोडेड है, बट मुझे इधर लिखना है suppose 4 holes of diameter height, तो मैं इधर लिख सकता हूँ, ये 4 लिखा मैंने, होल्स लिखा, ऑफ और डायमीटर एट तो आ ही रहा है हम लोग के पास में, तो four holes of diameter eight पूरा लिख के हम लोग को आ जाएगा सारा का सारा information as it is. Okay, तो ये सारा चीज़ें हम लोग एक जगह पे कंट्रोल कर सकते हैं। तो एक बार हम लोग का सब डायमेंशंस वगैरह प्लेस हो गया, सब कुछ हो गया, तो फाइनली इसका अगर प्रिंट लेना है तो प्रिंट भी ले सकते हो। ओके, सो इसको मैं फिलहाल के लिए सेव करता हूँ और इसको पीडीएफ में कन्वर्ट करके देखते हैं। तो फाइल में जाते हैं, एक्सपोर्ट में जाते हैं एंड पीडीएफ में जाते हैं। ओके, अब मुझे पूछेगा कौन से शीट को कन्वर्ट करना है, उसको सेव किधर करना है। फॉर एग्जाम्पल इसको मैं डी ड्राइव में सेव करना चाहता हूँ इन द सेम फोल्डर जिसके अंदर मेरा असेंबली है। ओके करता हूँ। इसका नाम मुझे क्या देना है वो भी मैं इधर से सब डिफाइन करके ले सकता हूँ। इसका कलर एज डिस्प्लेड, या फिर मुझे कोई लीगेसी ब्लैक ऑन वाइट ये मुझे पर्टिकुलर कलर चाहिए तो ये कलर भी ले सकते हैं। तो मैं ब्लैक ऑन वाइट ही जनरली लेता हूँ। जो विथ है स्टैंडर्ड विथ मुझे रखनी है, साइज है स्केल फैक्टर वन ये सब मुझे ठीक लग रहा है, आउटपुट ये सब ठीक है, इमेज रेजोल्यूशन हाई। और जैसे ही मैं इसको ओके करूँगा तो ये एक्सपोर्टिंग पीडीएफ हो गया, फिर एक्सपोर्टिंग पीडीएफ कंप्लीटेड। अब मैं जाके अपना पीडीएफ देख सकता हूँ कि वो कैसा दिख रहा है। और वो पीडीएफ में ये सारे इन्फॉर्मेशन हम लोग को दिख रहा है और काफ़ी डिटेल्ड लग रहा है, काफ़ी थिक भी लग रहा है और काफ़ी अच्छा भी लग रहा है। ओके, प्रिंट में काफ़ी ज़्यादा इसके अंदर डिटेल्स आ रहे हैं, तो कि कोई भी इसको ड्राइंग को देखेगा तो काफ़ी क्लियरली उसको समझ में आएगा। अब ऐसे ही एक काम करते हैं और एक शीट ऐड करते हैं, तो उसके लिए हम लोग न्यू शीट पे क्लिक करते हैं। इसमें भी हम लोग अलग टेम्पलेट डिसाइड कर सकते हैं इफ आई वांट टू। और इस केस में हम लोग एक असेंबली का ट्राइमेट्रिक व्यू लेते हैं। तो ये हम लोग का असेंबली है, ओके, ये हम लोग का असेंबली का आइसोमेट्रिक व्यू है। ओके, ये हम लोग को इधर लेना है। सपोज स्केल को थोड़ा छोटा ही रखना है इस केस में भी, तो स्केल को थोड़ा छोटा रखते हैं और इसको मैं क्लोज करता हूँ। तो हम लोग ने एक असेंबली का ट्राइमेट्रिक व्यू लिया है। अब मुझे करना क्या है कि मुझे कोऑर्डिनेट सिस्टम नहीं दिखना है, तो मैं इसको हाइड करता हूँ इधर से। बट होता क्या है कि इधर अभी भी पॉइंट दिख रहा है, तो हम लोग इधर एक घड़ी का सिंबल भी दिख रहा है। तो जब भी एक घड़ी का सिंबल दिखे हम लोग को राइट क्लिक करना है और अपडेट दबाना है। जैसे हम लोग अपडेट दबाएंगे वो घड़ी का सिंबल चले जाएगा और हम लोग का ड्राइंग रेडी हो जाएगा। इसके बाद में मुझे करना क्या है कि मुझे हम लोग को इधर एक बिल ऑफ मटेरियल चाहिए। तो इधर मैं पार्ट लिस्ट में जाता हूँ और ये देखो हम लोग का पार्ट लिस्ट इधर आ रहा है। ओके, सो पार्ट लिस्ट को मैंने इधर प्लेस कर दिया। ओके, इसको हम लोग को जो जगह पे रखना है हम लोग वो जगह पे इसको रख सकते हैं। फॉर एग्जांपल ये सारा बिल ऑफ मटेरियल की कौन से पार्ट कितने बार किधर किधर लगे हुए हैं। अब इसके ऊपर ही राइट क्लिक करके इधर हम लोग का ऑप्शन आता है क्रिएट बलून्स करके, जो कि ये पर्टिकुलर ऑप्शन में हम लोग को नहीं दिखाई दे रहा है। इधर ऑटो बलून्स का ऑप्शन नहीं है हम लोग के पास में वर्जन में, तो वो थोड़ा बग की वजह से नहीं हम लोग को दिखाई दे रहा है। बट येस, हम लोग इसको राइट क्लिक करके ऑटोमेटिकली बलून्स भी बना सकते हैं। बलून्स बेसिकली क्या करते हैं, उसको बेसिक इन्फॉर्मेशन देते हैं कि किस तरीके से होने वाला है। ओके, सो फॉर एग्जाम्पल मैं बलून्स में जाता हूँ, इसको ऐसा ड्रैग करता हूँ तो ये बलून ऐसा आता है। अब इसके अंदर कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, सो मैं चेक करता हूँ कि मेरे पास ऑटो बलून्स का ऑप्शन है क्या किधर। ओके, मैं इधर सर्च करके देख लेता हूँ।
बलून में शो बलून करके ऑप्शन है, शो बलून वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं। लेट अस सी कि वो बेसिकली क्या करता है। ओके, वो खाली डिस्प्ले कंट्रोल करता है। शो बलून वाला जो ऑप्शन है कि हम लोग को बलून दिखाई देंगे या नहीं दिखेंगे, और बलून का एक ही कमांड है इसके अंदर पर्टिकुलरली। ज़रा इधर चेक कर लेते हैं कि इधर कोई ऑप्शन है क्या। Vertical grouping, horizontal grouping, select gallery, row column gallery, सारे ऑप्शन हम लोग के मोस्टली चालू ही हैं। ओके, टैबुलर लेबल, ये सारे इन्फॉर्मेशन हम लोग के ऑलरेडी चालू है, तो हम लोग को और कोई इन्फॉर्मेशन नहीं मिलेंगे। एक्चुअली इसी को सिलेक्ट करते हैं जब हम लोग टेबल को राइट क्लिक करते हैं तो इधर ही किधर हम लोग को ऑप्शन आता है बलून्स दिखाने का। ओके, सो इसको सबसे पहले एसोसिएट टू व्यू करता हूँ और ये व्यू को क्लिक कर देता हूँ, तो एटलीस्ट इसको ऐसा रहेगा, पता रहेगा कि ये पर्टिकुलर पार्ट लिस्ट जो है वो ये पर्टिकुलर व्यू का है। ओके, सो सेटिंग्स में जाके चेक करते हैं whether we have balloon settings. नहीं, सेटिंग्स में भी हम लोग का कॉल आउट है, कॉल आउट में सर्कल है, इधर इन्फॉर्मेशन आ रहा है, बट वो इन्फॉर्मेशन हम लोग को ड्राइंग व्यू पे नहीं दिखाई देगा बाय डिफ़ॉल्ट। ओके, सो इसका मैं एक अलग से वीडियो रख दूंगा कि आपको पर्टिकुलरली नए वर्जन में बलून कैसे बनाना है। ओके, उसका एक पर्टिकुलर अलग वीडियो मैं रखता हूँ। सो होपफुली आप लोग को ये पूरा प्रोसेस समझ में आया होगा of creating a drafting, and you got the point कि drafting हम लोग को करना कैसे है। So thank you very much for watching, have a great day.